Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो काफ़ी बच्चे जो हैं इंतजार कर रहे थे कि मैम हम लोगों ने सिक्स क्लास पूरी complete पढ़ ली है आपके साथ, अब हमें Question-Answer Series करवाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Question-Answer Series, जिसमें हम हमारा राजस्थान क्लास सिक्स का चैप्टर वन के क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो बहुत ही ध्यान से आप लोगों को ये देखना है। उससे पहले यदि आपने चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो प्लीज चैप्टर पढ़िएगा। चैप्टर पढ़ने के बाद ये क्वेश्चन आंसर आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगेंगे। यहाँ पर एक भी सिंगल क्वेश्चन जो है वो आप लोगों का नहीं छोड़ा गया है, पूरा ही चैप्टर आप लोगों का कवर हो जाता है। क्वेश्चन वन है, राजस्थान की अक्षांशीय स्थिति क्या है? राजस्थान की अक्षांशीय स्थिति क्या है? तो यह तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तर से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश में फैला हुआ है। ठीक है, राजस्थान भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में है। यह तेईस डिग्री तीस मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश में फैला हुआ है। नेक्स्ट है, राजस्थान की देशांतरीय स्थिति क्या है? तो इसकी जो देशांतरीय स्थिति है वह उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्व से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी अक्षांश में स्थित है। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? राजस्थान का क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। याद रखना है, इसका कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। तो यहाँ बिल्कुल मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ चैप्टर में, तो यहाँ पर हम केवल क्वेश्चन आंसर जो है वो करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण कितनी लंबाई है? तो देखिए पूर्व से पश्चिम जो है यह आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर लंबा है, जबकि आठ सौ छब्बीस किलोमीटर लंबाई इसकी उत्तर से दक्षिण है। ठीक है, तो पूर्व से पश्चिम जो है इसकी लंबाई अधिक है, जबकि उत्तर से दक्षिण आठ सौ छब्बीस किलोमीटर है। तो इन चारों क्वेश्चन को है दोबारा से रिवाइज करा देती हूं मैं आपको कि राजस्थान जो है वो भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित है। तेईस डिग्री तीस मिनट से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश और उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। और अगर पूरा क्षेत्रफल पूछा जाए तो इसका तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर जो है इसका क्षेत्रफल है। ठीक है, और उत्तर से दक्षिण तक आठ सौ छब्बीस किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम तक आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला और पश्चिमी जिला कौन सा है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि धौलपुर जो है राजस्थान का पूर्वी जिला है और पश्चिमी जिला जो है वो कौन सा है? जैसलमेर है। ठीक है, या फिर पूछा जाए कि राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है तो धौलपुर है और सबसे बड़ा जिला है जैसलमेर। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? राजस्थान के पड़ोसी राज्य कौन से हैं? जिन बच्चों ने मेरे साथ चैप्टर पढ़ा था तो उनको ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इजी लगेंगे और फटाफट से वो आंसर भी दे रहे होंगे, क्योंकि चैप्टर में इतने अच्छे से मैं चीजों को दो तीन बार बोलती हूँ जिससे कि वो वहाँ पर याद हो जाती है। और जब हम चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि हमारी रिवीजन हो रही है। तो पड़ोसी राज्य कौन से हैं? पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है और गुजरात है। राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय एवं सूर्यास्त किस जिले में होता है? राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय और सूर्यास्त किस जिले में होता है? तो यह धौलपुर जिले में होता है। ठीक है, तो हमने देखा राजस्थान का जो पूर्वी जिला है वो कौन सा है? धौलपुर है और पश्चिमी जैसलमेर है। तो सबसे पहले सूर्योदय जो है वो कहाँ हो रहा है? धौलपुर में हो रहा है और सूर्यास्त भी यहीं पर होता है। राजस्थान में कुल कितने संभाग हैं? तो हम बहुत बार ये चीज पढ़ चुके हैं कि हमारे राजस्थान में कुल सात संभाग हैं। जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, कोटा, उदयपुर और भरतपुर। जयपुर संभाग में आने वाले जिले कौन-कौन से हैं? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि जयपुर संभाग में कौन-कौन से जिले आते हैं, तो जयपुर तो आएगा ही, इसके अलावा दौसा, सीकर, अलवर, झुंझुनू ये भी आते हैं। ठीक है, जयपुर संभाग में जयपुर, दौसा, सीकर, अलवर, झुंझुनू, यानी जयपुर संभाग जो है इसमें पाँच जिले आते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, जोधपुर संभाग में आने वाले जिले कौन-कौन से हैं? जोधपुर संभाग में आने वाले जिले हैं जोधपुर, पाली, जालोर, सिरोही, बाड़मेर और जैसलमेर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं Question-Answer Series, तो उन लोगों को मैं बता दूँ कि हम लोग पहले चैप्टर पढ़ते हैं, उसे हम डिटेल से पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। और ये जो क्वेश्चन आंसर हैं ये आपके चैप्टर में जितना भी पैराग्राफ दिए हुए हैं उसमें से जितने भी मैक्सिमम क्वेश्चन निकल सकते हैं वो सभी यहाँ इंक्लूड हैं। ठीक है, यदि आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तब भी यहाँ आपका काम चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, एक भी लाइन नहीं छोड़ी है।
तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करोगे आपको ये बुक्स जो हैं वो पढ़नी ही होगी। और 2nd grade के बच्चों के लिए बहुत जरूरी है कि वो 6 से 12 तक की बुक्स जो हैं उनके नोट्स बनाएँ, उनको पढ़ें, ठीक है। क्योंकि जिन बच्चों ने कोर्स ले रखा है तो उनको तो सारी चीजें अवेलेबल हो रही हैं, उनको सभी चीजें, हर चीज की पीडीएफ जो है वो मिल रही है, हैंड रिटन नोट्स मिल रहे हैं। इसके अलावा जो है इन Question-Answer Series की पीडीएफ भी मिल रही है। तो अजमेर संभाग के अंतर्गत कौन-कौन से जिले आएँगे? अजमेर आएगा, भीलवाड़ा आएगा, टोंक और नागौर। तो जो भी संभाग हैं इनमें ये जिले तो आएँगे ही, जैसे जयपुर संभाग में जयपुर तो आएगा, जोधपुर संभाग में जोधपुर आएगा और बीकानेर संभाग में बीकानेर आएगा। इसी तरीके से अजमेर संभाग में अजमेर जिला तो आएगा। बीकानेर संभाग में आने वाले जिले कौन-कौन से हैं? तो बीकानेर संभाग में आने वाले जिले हैं बीकानेर, चूरू, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। तो मैप के द्वारा भी मैंने आप लोगों को ये चीज बताई थी, तो फटाफट से इसका आंसर जो है वो साथ में देने की कोशिश करें। कोटा संभाग के अंतर्गत आने वाले जिलों के क्या नाम है? कोटा संभाग के अंतर्गत आने वाले जिलों के क्या नाम है? कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़। देखिए क्वेश्चन का बिल्कुल परफेक्ट आंसर आप लोगों को याद रखना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है 2nd grade में, आपको पता है, और एक क्वेश्चन जो है वो आप लोगों के लिए बहुत भारी भी हो सकता है और बहुत हल्का भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि आप लोगों को वो क्वेश्चन जो है वो आगे भी पहुँचा सकता है और एक ही क्वेश्चन आपको पीछे भी धकेल सकता है। इसीलिए बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को याद रखना है, रीट की तरह नहीं करना है कि जहाँ आपका तुक्का भी काम आ जाए। क्वेश्चन 14 देखिए, उदयपुर संभाग के अंतर्गत आने वाले जिले कौन से हैं? तो छठा संभाग जो उदयपुर संभाग है उसमें आने वाले जिले हैं उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और राजसमंद। भरतपुर संभाग में आने वाले जिलों के क्या नाम हैं? भरतपुर संभाग में आने वाले जिलों के क्या नाम हैं? तो भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर। भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर भरतपुर संभाग में आते हैं, ठीक है। चलिए अब इसको भी मैं एक बार रिवाइज कर देती हूँ, तो ध्यान से इस चीज को सुनिए कि जयपुर संभाग में जयपुर, दौसा, सीकर, अलवर और झुंझुनू ये आता है। सबसे पहले तो आपके माइंड में राजस्थान का मैप होना चाहिए, ठीक है। अब अपने माइंड जो है उससे सोचते हुए चलिए कि जयपुर संभाग में जयपुर, दौसा, सीकर, अलवर, झुंझुनू है। जोधपुर संभाग में जोधपुर, पाली, जालोर, सिरोही, बाड़मेर और जैसलमेर। बीकानेर संभाग में बीकानेर, चूरू, गंगानगर और हनुमानगढ़ है।
अजमेर संभाग में अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, नागौर है। कोटा संभाग के अंतर्गत कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ आते हैं। उदयपुर संभाग में उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़ आते हैं। और भरतपुर संभाग में भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर आते हैं। इसी तरीके से आप लोगों को तैयारी करनी है, चीज़ों को बार बार पढ़ना है, जिस तरीके से मैं आप लोगों को एक चीज़ को कई बार दोहराती हूँ, क्योंकि बार बार दोहराने से ये चीज़ें जो है वो आपको अपनी सी लगने लगेंगी, ऐसा लगने लगेगा जैसे कि आप गाना सुन रहे हो। वीडियो को बार बार सुनना है, आपको चीज़ें यहीं पर याद हो जाएँगी। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? यह 5920 किलोमीटर है। और जहाँ हमने कुल क्षेत्रफल देखा था कि तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है हमारा राजस्थान। राजस्थान के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला कौन सा राज्य है? राजस्थान के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला राज्य कौन सा है? तो वह है मध्य प्रदेश। यह दस जिलों से सीमा लगाता है। राजस्थान के दस जिलों से यह टच होता है मध्य प्रदेश। राजस्थान की सबसे छोटी सीमा किस राज्य से लगती है? तो मध्य प्रदेश से सबसे बड़ी सीमा दस दस जिलों से मिलती है। वहीं पर सबसे छोटी सीमा जो है वह पंजाब राज्य से मिलती है। राजस्थान वर्तमान स्वरूप जो है वो कब सामने आया? वर्तमान स्वरूप जो है राजस्थान का कब सामने आया? एक नवंबर 1956 को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो सबसे छोटा जिला कौन सा है? धौलपुर जिला है। और सबसे बड़ा कौन सा है? जैसलमेर। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भारत में वर्तमान में कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो भारत में वर्तमान में कितने राज्य हैं? देखिए इस वक्त वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। कैसे याद रखना है? 28 8। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो हमने अभी राजस्थान के बारे में जाना था, थोड़ा सा हमें जो है भारत के बारे में भी जानना है, जो कि आपके चैप्टर में भी दिया हुआ था। तो भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वह है राजस्थान। राजस्थान भारत की कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राजस्थान भारत की कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो यह दस दशमलव चार एक प्रतिशत है। कितना है? यह भारत का लगभग दस दशमलव चार एक प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है।
भारत पाकिस्तान रेड क्लिफ रेखा कब निर्धारित की गई? भारत पाकिस्तान के बीच में क्या है, एक लाइन है जिसे रेड क्लिफ लाइन कहते हैं। तो इसका निर्धारण जो है हुआ 1947 में, जब हम आजाद हुए थे। राजस्थान की पश्चिमी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश से मिलती है और वह कितनी लंबी है? तो मैप जो है आप लोगों को याद है, तो आपको पता है कि इसकी पश्चिमी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है पाकिस्तान से लगती है, जो कि 1070 किलोमीटर लंबी है। क्वेश्चन नंबर 27, केंद्र शासित प्रदेश से क्या अभिप्राय है? केंद्र शासित प्रदेश से क्या अभिप्राय है? तो कई बार पूछ लिया जाता है डेफिनेशन कि भारत के कुछ ऐसे क्षेत्र जो केंद्र सरकार द्वारा शासित होते हैं, जिन पर कंट्रोल जो है वो केंद्र सरकार का होता है, तो उन्हें कहते हैं केंद्र शासित प्रदेश। तो चैप्टर वन में जितने भी क्वेश्चन थे सभी हमने यहाँ पर ले लिए हैं। तो आप लोगों ने चैप्टर जो है पढ़ा, उसके बाद आपने ये क्वेश्चन आंसर किए। अब आप लोग कभी भी नहीं भूलेंगे, लेकिन आपको करना क्या है, इनको बार-बार जो है वो पढ़ना है, वीडियो बार-बार देखना है, जिससे कि आप भूलो नहीं। और अगर आप एक बार पढ़ने के बाद इनको छोड़ देंगे तो आप इतनी आसान चीजें भी भूल जाएँगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.